अस्सलाम दोस्तों, मैं हूं Zaid zee और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी स्मॉल आइज़ पे ब्राइड मेकअप करना टीच करें कुछ न्यू अंदाज में। तो आज मैं कोशिश करूंगा मैं something different but beautiful work आपके साथ शेयर कर सकूं। तो उसके लिए सबसे पहले हम इनके आईब्रो को सेट कर रहे हैं। एक्वा क्रायोलैन का केक लाइनर, उसका ब्राउन कलर लिया है और ब्राउन के साथ हम आईब्रो को पहले सेट करेंगे और सेट करने के बाद जहाँ से हमें लग रहा होगा कि थोड़ी आईब्रो ब्रॉड है या थिन है, उस लेवल को मेंटेन करने के लिए माइसलर वाटर के साथ इसको नीट एंड क्लीन करेंगे। और जहाँ पे हमें लग रहा है कि थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए वहाँ से हम ज़्यादा करेंगे और जहाँ से हमें लग रहा है कि थोड़ी इनकी शेप थोड़ी बारीक होनी चाहिए वहाँ से हम माइसलर वाटर के साथ उसको नीट एंड क्लीन करके अपनी विश शेप जो है उसको क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। और अब मैं इनको आई बेस के लिए अप्लाई कर रहा हूँ एन वाई एक्स ब्रांड का पोर्सलेन शेड, जो कि मेरा फेवरेट है। और इस शेड के साथ मैंने पहले एक फ़्लैट एप्लीकेटर की हेल्प से इसको अप्लाई किया है और अप्लाई करने के बाद हेल्प से इसको मैं सेट करूँगा। और देखिए, मैं आईब्रो के अपर एरिया पर भी इसको अप्लाई कर रहा हूँ ताकि आईब्रो की जो शेप है वो बहुत ही विजिबल हो जाए और फिर हमें जब बेस क्रिएट करेंगे तो बेस करते हुए हमारी आईब्रो की जो शेप है वो ख़राब नहीं होगी। तो इस तरह से आप इसको पहले सेट कर लें और सेट करके अच्छे से इसको ब्लेंड करने के बाद इसके ऊपर कोई पाउडर मत अप्लाई किया करें, क्योंकि अच्छे ब्रांड का जो आई बेस होता है उसको पाउडर की ज़रूरत नहीं रहती। तो दोस्तों, यहाँ हमने लिया है opera brand का वाइट क्रीम जेल, जो कि मैं बहुत सारी वीडियोस में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, इसलिए इसकी डिटेल बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये पसंद है और आप यह बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और वहाँ पे आपको opera कॉस्मेटिक्स के नाम से इनका व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, जहाँ से आप इनसे डायरेक्ट बाय कर सकते हैं। तो आपने देखा कि क्रीम को अप्लाई करने के बाद मैंने एक राउंड ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से डिफ्यूज़ किया, इसकी हार्श लाइन को फिनिश किया। और अब हम डायरेक्ट ही इनकी क्रीज लाइन के लिए हुदा ब्यूटी पैलेट में से एक रोज़ गोल्ड पैलेट में से चॉकलेट ब्राउन कलर ले रहा हूँ। उसको मैंने आउट we से इनर की तरफ एक कर्व बनाया है और इसी तरह मैं इनर से आउट की तरफ भी एक कर्व बनाऊँगा। फिर इस कर्व को ऊपर जाके सेंटर में मैं आपस में मिला दूंगा, लेकिन जब तक मुझे मेरा इनर और कॉर्नर पे सेम पिगमेंट का पे ऑफ नहीं मिलता तब तक मैं थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में इसको अप्लाई करता जाऊंगा, डिपॉजिट करता जाऊंगा। और जब मुझे लगेगा कि इनर और कॉर्नर पे एक जैसा कलर मुझे अचीव हो गया है, उसके बाद फिर मैं इसको ब्लेंड आउट करूँगा। और इस तरह से आपने डायरेक्ट ही आई शेडो के साथ एक कर्व बना लेना है। ऐसा करने से आपकी जो क्रीज लाइन होती है वो बहुत ही प्रोमिनेंट हो जाती है और इसको बाद में आप अच्छे से अपलिफ्ट करके डिफ्यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं अभी क्लॉकवाइज मूव करके इसको ब्रो बॉन की तरफ स्प्रेड किए जा रहा हूँ और ब्रो बॉन पे जाके एक बारीक सी बस वाइट लाइन जो है वो दिखनी चाहिए।
ताकि आपकी जो स्मॉल आइज़ है वो बहुत ही बिगर बिगर दिखे। तो इस तरह से आप अच्छे से इसकी हार्श लाइन को जब तक ब्लर नहीं करते तब तक आपकी ब्लेंडिंग कंप्लीट नहीं होती। तो आपको अच्छे से हार्श लाइन को ब्लेंड आउट करना चाहिए, इनर की तरफ से भी और आउटर की तरफ से। अभी तो मैंने आउटर की तरफ से किया और अब मैं जब दोनों आइज़ का मेकअप कर लूँगा तो इनर की तरफ जो आपको एक राउंड सा नज़र आ रहा है उसको भी मैं ब्लेंड आउट करूँगा और कोशिश करूँगा हमारे आइज़ के ऊपर कोई स्पेसिफिक कर्व ना नज़र आए, ना इनर से ना आउटर से। और अब मैंने इन्हें अप्लाई की हैं नॉर्मल से वॉल्यूम की लैशेज़, क्योंकि स्मॉल आइज़ को अगर आप बिगर दिखाना चाहते हैं तो आपको लैशेज़ कभी भी लॉन्ग नहीं अप्लाई करनी चाहिए, आपको हमेशा नॉर्मल वॉल्यूम की ही लैशेज़ अप्लाई करनी चाहिए। और अब मैंने आउट कॉर्नर से इसको क्लीन किया है माइसेलर वाटर से। और अब मैंने एक मेटालिक आई शेडो लिया है सेम पैलेट में से, एक शैम्पेन गोल्ड कलर लिया है। ज़्यादा लाइट गोल्ड मैंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ग्लिटर अप्लाई करूँगा तो, और इसलिए मैंने फिर ग्लिटर जो है वो लाइट कलर में लगाना था, तो मुझे ये लिड एरिया जो है थोड़ा सा इसको डार्कर टोन में ही अप्लाई करना अच्छा लगा। और फाइनल पे जाके आपको समझ आ जाएगी इस मेकअप की कि ऐसा मैंने क्यों किया था। तो ये देखें कि मैंने क्रीज लाइन के अंदर इस मेटालिक आई शेडो को अच्छे से स्मच कर दिया है, इसकी भी कोई हार्श लाइन मैंने कोशिश की है कि ना दिखे। तो इस तरह से आप कोशिश करें तो आप हर तरह का मेकअप ईजीली कर सकते हैं, बस थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सी तवज्जो की ज़रूरत होती है। अब मैं BH Cosmetics की ग्लिटर ग्लू, जिसे ग्लिटर बूस्टर कहते हैं, वो अप्लाई कर रहा हूँ सेम ब्रश की हेल्प से। और इसके ऊपर मैं एमरिच ब्रांड का थ्री नंबर का स्पार्किंग डस्ट अप्लाई कर रहा हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस करता है। आप देख लें कि मैंने जस्ट अभी उसको रखा ही है आइज़ पे और एकदम से ऐसे लगता है कि आइज़ के ऊपर कोई लाइट का इफ़ेक्ट आ गया हो। तो दोस्तों टैप टैप करके मैंने आइज़ के ऊपर अच्छे से इस पिगमेंट को सेट कर लिया है और ना ही मैं इसको ज़्यादा इनर की तरफ लेके आया हूँ और ना ही इसको ज़्यादा आउटर की तरफ, सिर्फ सेंटर लिड को हमने पॉप किया है। ये रहा स्क्रीन पे एमरिच ब्रांड का वो लूज़ पिगमेंट और इसका नंबर है थ्री। और अब मैं इनको अप्लाई करूँगा फ्लॉ मार्क का जेल लाइनर। और दोस्तों इसमें कोई शक शुबा की गुंजाइश नहीं है, ये जेल लाइनर बहुत ही अच्छा है, ड्राई भी नहीं होता और बहुत ही सॉफ्ट है, बिल्कुल मक्खन की तरह। और इसको अप्लाई करने के बाद अगर आप इसको स्मच करना चाहें तो आप ब्लैक आई शेडो के साथ इसको स्मच कर सकते हैं, ये इतना ज़बरदस्त इसका टेक्सचर है। और अब देखें मैं इनर से भी एक बारीक सी लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ और आउट से मैंने जहाँ क्लीन किया था उसी आइडिया लाइन के साथ साथ मैंने विंग्ड लाइनर जो है वो क्रिएट किया है। और बाद में जब मैं दोनों आइज़ पे अप्लाई कर लूँगा, बेस बना लूँगा, तो तब एक बार फाइनल पे जाके इसका आउट कॉर्नर से जो एज है उसको और भी आर्टिस्टिक दिखाने की कोशिश करूँगा। और आप सबको भी ऐसा ही करना चाहिए, लाइनर कभी भी वन टाइम लगाने से बहुत अच्छा नहीं लग जाता। मैं हमेशा ये बात बार बार आपसे ये बात शेयर करता हूँ कि लाइनर को हर एंगल से देखा करें, साइड पे खड़े होकर भी देखा करें, सामने से भी देखा करें। आपको दोनों आइज़ में अगर कोई उन्नीस बीस का भी डिफरेंस नज़र आता है तो वो आपको वहीं पे ऑन the spot ही उसको सॉर्ट आउट करना है। और जब तक दोनों का लेवल इक्वल नहीं होता तब तक आपको इसको टच करते ही रहना है। और जब आपको लगे कि आपका दोनों साइड का लाइनर बिल्कुल इक्वल है और कहीं भी कोई झोल नहीं है।
तब समझें कि आपका लाइनर परफेक्ट लग गया है। और अब मैं हम इनको अप्लाई कर रहे हैं बटर स्कॉच शेड जो कि मेरे ही ब्रांड का है और इसको अच्छे से टैप टैप करके सेमी वेट ब्यूटी ब्लेंडर के साथ आई I mean mean के हल्के गीले स्पॉन्ज के साथ इसको हम सेट कर रहे हैं और टैप टैप करके ही इसको हमने सेट कर लिया है। और यहाँ मैं एक और बात क्लियर कर दूँ अच्छा जो आर्टिस्ट होगा वो हमेशा फेस के साथ नेक को भी सेम कवर करेगा। ये नहीं होगा कि नेक थोड़ी सी डल दिख रही है, फेस आपका ब्राइट दिख रहा है, नेक आप, नेक पे आपने बेस अच्छे से नहीं अप्लाई किया। तो जितना पोर्शन आपका प्रोमिनेंट होना है उस सारे पोर्शन को आपको अच्छे से फेस के साथ इक्वली सेट करना चाहिए और उतनी ही क्वांटिटी आपको नेक पे भी अप्लाई करनी चाहिए जितनी क्वांटिटी आप फेस पे अप्लाई कर रहे हैं, ताकि आपका दोनों जगहों पर लेवल सेम रहे। और इस तरह से हमने इनकी बेस को सेट किया और आप देख रहे हैं बेस को सेट किया है तो अभी हमने कोई कॉम्पैक्ट भी अप्लाई नहीं किया और बेस बहुत ही फ्लॉलेस किस्म की नज़र आ रही है। तो दोस्तों फाउंडेशन को अच्छे से सेट करने के बाद हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए अगर आपके पास ट्रांसलूसेंट पाउडर नहीं है तो आप कॉम्पैक्ट पाउडर से भी इसको लॉक कर सकते हैं। आई I mean कि इसकी लास्टिंग को एक्सटेंड कर सकते हैं, इसको लॉन्ग लास्टिंग कर सकते हैं। कुछ लोग मुझसे ये क्वेश्चन करते हैं कि आपके फाउंडेशन के बाद कोई कम्पैक्ट या कोई ट्रांसलूसेंट पाउडर तो अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, तो ऐसा दुनिया में अभी तक कोई फाउंडेशन ईजाद नहीं हुआ कि जिसके ऊपर आप पाउडर अप्लाई ना करो। पाउडर एक्चुअली हमारी फाउंडेशन को बहुत अच्छे से सेट करता है, जिससे हमारी लॉफ लाइंस नहीं बनती, रिंकल लाइंस अपीयर नहीं होती। और ये देखें, मैं ट्रांसलूसेंट पाउडर किसी और वीडियो में आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा जो कि मेरा फेवरेट है, लॉरा मर्सियर। तो आज मैं इनको जस्ट कॉम्पैक्ट अप्लाई कर रहा हूँ और कॉम्पैक्ट अप्लाई करने के लिए हमने लिया है मैक्सी ब्रांड का कॉम्पैक्ट, जो कि आम से किसी स्टोर से मुझे मिल गया था। कोई स्पेसिफिक ये ब्रांड नहीं है, बहुत पुराना ब्रांड है, पाकिस्तान में इसकी प्रोडक्ट्स बहुत इजीली मिल जाती हैं। और इसका कॉम्पैक्ट का जो साइज़ है, जो इसकी क्वांटिटी है, वो आम कॉम्पैक्ट से डबल है, इसलिए मुझे ये पसंद है कि इसको अच्छे से अप्लाई करने से इसकी येलो अंडरटोन थी 45 का ये लेवल था कॉम्पैक्ट का। और इसको अप्लाई करने के बाद हमने इनको कंटोर किया था टू फेस का कोकोआ कंटोर पैलेट में से। और दोस्तों आपसे माजरत ख्वाह हूँ कि कंटोर वाला पोर्शन मैंने आपके साथ शेयर नहीं किया, वो इसलिए कि फेस बिल्कुल स्लिम था, इसके लिए हमें हाई कंटोर करने की ज़रूरत नहीं थी। बस मैंने इतना कंटोर किया है कि पिक्चर में फ़्लैट ना दिखे, क्योंकि इनका प्रॉपर शूट था और शूट पे फिर आपको पता है अगर कंटोर ना किया जाए तो आपके जो फीचर्स हैं वो इन्हेंस नहीं होते। तो इसलिए मैं इनको बस उतना ही कंटोर कर रहा हूँ जितना कि फ़ोटो शूट के लिए ज़रूरी था। अब इनको मैं नार्स का एक मैंने मिनी पैलेट लिया है जिसमें से मैं हाइलाइटर अप्लाई कर रहा हूँ फिंगर की हेल्प से। और दोस्तों अब इनके बाद मैं इनका करूँगा ब्लश ऑन कंप्लीट, और ब्लश ऑन के लिए आज मैं लूँगा टार्ट ब्रांड का ट्रायो पैलेट, जिसमें थ्री इन वन शेड्स हैं, दो ब्लश ऑन है, एक हाइलाइटर है, आई I mean कि एक थोड़ा सा शिमरी ब्लश है और दो मैट हैं। तो आप इस तरह का ट्रायो अगर आपको कहीं पे मिल जाए ऑनलाइन तो आप इसको बाय कर लें, लेकिन ब्रांड का ख्याल ज़रूर रखिएगा।
अगर अच्छा ब्रांड होगा तो उसका पिगमेंट भी अच्छा होगा। ये टार्ट ब्रांड है तो और टार्ट के बारे में मैं कुछ यहाँ बोलूँ तो मुनासिब नहीं लगता, पूरी दुनिया उसके बारे में जानती है कि वो किस लेवल का ब्रांड है। तो दोस्तों ये रहा स्क्रीन पे वो टार्ट ब्रांड का ट्रायो पैलेट, जिसमें से मैं ब्लश अप्लाई कर रहा हूँ। और आप देख रहे हैं मैं इनकी एप्पल चीक्स पे भी अप्लाई कर रहा हूँ, वो इसलिए कि एप्पल चीक्स थोड़ी स्माइली स्माइली दिखें। और ब्लश ऑन आपको कभी भी जस्ट चीक बोन्स पे नहीं करना है, आपने जहाँ जहाँ कंटोर किया है वहाँ वहाँ ये ब्रश वाला जो ब्रश है, भले आप इसमें पिगमेंट ना लगाएं लेकिन इसको एम्प्टी ब्रश ही कंटोर एरिया पे चला दिया करें, जिससे आप ब्लश ऑन अप्लाई कर रहे होते हैं तो आपका कंटोर जो है वो थोड़ा सा डिसेंट हो जाता है। और ऐसा करने से आपका फेस भी जो है ना वो बहुत पिंकिश पिंकिश दिखता है। कंटोर अपनी जगह पे ही रहेगा, उसका रिफ्लेक्शन भी अपनी जगह पे ही रहेगा, लेकिन उसकी जो हार्श लाइन है वो ब्लश के साथ मिक्सअप हो जाएगी और फिर वो हार्श नहीं दिखेगा। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि मैं धीरे धीरे वक्फे वक्फे के साथ थोड़ा थोड़ा पिगमेंट लेता जा रहा हूँ और एप्पल चीक्स को थोड़ा हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि फेस जो है वो थोड़ा पिंकिश दिखे। और इस तरह से जब तक मैं सेटिस्फाई नहीं होऊंगा मैं इस ब्रश को चलाता रहूँगा, थोड़ा थोड़ा पिगमेंट लेता रहूँगा और इसके पिगमेंट को एक्सटेंड करने की कोशिश करूँगा, लेकिन बहुत हार्श वे में नहीं, बहुत ही ब्लेंडेड ब्लश ऑन जब तक आप नहीं लगाएंगे आपका कभी भी ब्लश ऑन अच्छा नहीं लगेगा। आपका ब्लश ऑन की दो विकेटें जो होती हैं ना क्रिकेट की विकेट्स, वो नहीं दिखनी चाहिए। आपने जो लाइन क्रिएट की हैं उस लाइन को बहुत अच्छे से आपको ब्लेंड करना चाहिए। ब्लश ऑन की लाइंस भी हार्श बहुत बुरी लगती हैं। और अब मैं वही नार्स का जो हाइलाइटर इनको चीक्स पे अप्लाई किया था उसी से इनर कॉर्नर को इन्हेंस कर दिया। और अब मैंने एक छोटा सा फ्लैट ब्रश लिया है जिसको मैंने ब्लैक आई शेडो लगाया है और इस तरह से मैंने इसकी डायरेक्शन को थोड़ा डाउन की तरफ से क्रिएट किया है। और जब ये अच्छे से लाइन मुझे विजिबल हो के मिल जाएगी तब मैं इसके अंदर ब्राउन कलर मिक्स करके इस हार्श लाइन को फिनिश करूँगा। और इस एरिया पर भी आपको बहुत डीपली वॉच करना होगा क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने कोई जेल लाइनर से इस लाइन को ड्रॉ नहीं किया, मैं जस्ट आई शेडो की हेल्प से ही इसको वेरिएशन दे रहा हूँ। और इसको आपने फैलाते रहना है और ज़्यादा अगर लॉन्ग लाइन हो जाए तो फिंगर से उसको डिफ्यूज़ कर दें। और अब इसी तरह मैं इसके, क्योंकि ये पाउडर है, आप अगर फिंगर से भी इसको डिफ्यूज़ करेंगे तो ईज़िली ये हो जाएगा। और अब मैंने जो दोनों लाइनर्स के दरमियान में एक गैप था, उस गैप के अंदर वही वाइट क्रीम जेल जो मैंने ब्रो बोन को इन्हांस करने के लिए अप्लाई किया था, उसी के साथ मैं इसका जो सेंटर वे है दोनों लाइनर्स के दरमियान वाला जो हिस्सा है वहाँ पे मैंने इसको अप्लाई किया है। पहले मैंने एक छोटी सी लाइन अप्लाई की है और अब मैं ब्रश को क्लीन करके इसको बाहर की तरफ डिफ्यूज़ करूँगा। और इसकी भी हार्श लाइन नहीं दिखनी चाहिए, ये ना प्रॉपर ना नज़र आए कि ये लाइन वाइट सी जो है ये कहाँ तक जा रही है। तो आउट कॉर्नर से जहाँ पे ये लाइन फिनिश होती है वहाँ से आपने ब्रश को न्यूट्रल करके तो इस तरह से स्मज कर देना है। और अगर ब्रश से ना हो सके तो अपने थंब से या फिंगर से भी आप इसको डिफ्यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं आइज़ की वाटर लाइन में भी यही वाइट जेल अप्लाई कर रहा हूँ और इसको मैं आउट कॉर्नर पे ले जाकर उसी पोर्शन पे जहाँ हमने वाइट क्रीम अप्लाई की है उसके साथ कनेक्ट कर दूँगा।
अभी ये हमारी तरफ देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा वाइट लाइन मैंने कहाँ से कहाँ तक लगाई और कहाँ से उसको डिफ्यूज़ किया। आउट कॉर्नर से तो आपको इस कदर डिफ्यूज़ कर देना है कि उसका सिर्फ वाइट का हल्का सा रिफ्लेक्शन देखे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो बहुत अच्छे से समझ आया होगा और काफ़ी डिटेल के साथ मैंने आपके साथ लेक्चर भी शेयर किया है और आपको मेथड भी बताया है। अब हम इनकी जो इनर कॉर्नर है उस पर एक छोटा सा एज निकालेंगे, जिसके लिए मैं सेम फ्लोरमार का जेल लाइनर ले रहा हूँ और इसका बहुत ही टाइनी सा ब्रश है मगर बहुत मज़े का ब्रश है। इसके साथ आप जितनी बारीक वे में ये लाइन क्रिएट करना चाहें हो जाती है। और इसको भी बहुत ही नीट और बहुत ही खूबसूरत बनाने के लिए मैं दो से तीन बार टच करूँगा, तब जाके ये इनर कॉर्नर मेरे मतलब का बनेगा। अगर आइज़ थोड़ी ब्रॉड होती तो मैं इनर का जो एज है उसको थोड़ा और बाहर निकालता, लेकिन छोटी आंख है तो आपको इनर का एज ज़्यादा बाहर नहीं निकालना है। और अब देखें, मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि मैं फ़ाइनल पे जाके जो हमारा विंग लाइनर है उसका आउट कॉर्नर को थोड़ा सा और इन्हेंस करूँगा, जो कि मैंने अभी किया है। और अभी मैं एले गर्ल का लुमिनियस लूज़ हाइलाइटर अप्लाई कर रहा हूँ और इसको मैं फ़ैन ब्रश की हेल्प से जस्ट इसके ऊपर चीक्स के ऊपर रख रहा हूँ और थोड़ा थोड़ा बस इसको स्प्रेड करूँगा। ये बहुत ही ज़बरदस्त ग्लो देता है। और ये रहा आज के हमारी मॉडल का फ़ाइनल लुक और इनका शूट हुआ था तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा शूट मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। आप काफ़ी टाइट शॉट में देख सकते हैं इनका आइज़ का मेकअप कैसा हुआ था। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज का मेकअप भी आपको बहुत पसंद आएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।